हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत अडेनियम से। वाइट कलर के प्लांट हैं ये और इसी में मैंने पिंक अडेनियम की ग्राफ्टिंग करी थी और दोनों देसी वैरायटी के प्लांट हैं। तो देखिए कितने अच्छे से फ्लावर दे रहे हैं अभी और एक ही प्लांट में दो कलर के फ्लावर देखने से बहुत ही अच्छे लगते हैं। इधर आते हैं तो अपराजिता का प्लांट देख लीजिए, ये डबल पेटल ब्लू वाला। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सिंगल पेटल वाइट वाला और इधर भी एक वाइट फ्लावर सिंगल पेटल का। इस तरफ देखते हैं तो सिंगल पेटल का ब्लू वाला, तो तीन वैरायटी के प्लांट एक ही पॉट में लगे हुए हैं। आज मुझे बहुत खुशी हो रही है। खुशी होने का कारण भी बताती हूँ। हमारे एरिया में जो ओम् शांति सेंटर है, प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय सेंटर, वहाँ से मुझे कॉल आया था कि आप जो गार्डनिंग करते हैं, आपको पौधों का बहुत नॉलेज है, तो हमारे यहाँ बहुत सारे गमले खाली हैं, प्लांट नहीं है उसमें, तो यदि आप उनके लिए आपके पास कुछ प्लांट होंगे तो आप यहाँ लाकर लगा दें। तो मुझे अच्छा लगा इस तरह से मैंने जो कटिंग से रेडी किए हैं बहुत सारे प्लांट्स, तो उसमें से कुछ प्लांट्स मैं आज ले जाकर वहाँ लगाने वाली हूँ। तो कौन-कौन से प्लांट्स ले जा रही हूँ वो भी आप देखेंगे, किस तरह से मैं वहाँ जाकर लगाऊँगी वो भी आज की वीडियो में देखेंगे। तो एंड तक ज़रूर बने रहें वीडियो में। यदि ज़रा भी पसंद आता है तो मेरे चैनल को like, share और subscribe ज़रूर करें। तो ये एक्सोरा का प्लांट है जो मैं पॉट से निकाल रही हूँ। ये एक साल का प्लांट है। पिछले मानसून मैंने इसे कटिंग से रेडी किया था। ये देखिए, ये पिंक एक्सोरा है और ये इसके बगल में वाइट एक्सोरा, और दोनों ड्रॉफ वैरायटी वाले हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे से रूट्स बन गए हैं। एक एक बार इसमें फ्लावरिंग भी हो गई है। तो इसको मैं पॉट से निकाल के ले जाऊंगी क्योंकि मुझे भी पॉट का बहुत ज़रूरी ज़रूरत होगा। अभी विंटर सीजन में बहुत सारे प्लांट्स लगाने होते हैं, तो वहाँ तो पॉट ऑल ऑलरेडी रखा हुआ है पहले से ही। उन्होंने बताया कि बहुत सारे पॉट वहाँ खाली हैं गमले, तो उसी में ले जाकर मैं इसको लगाऊंगी। तो ये टोटल सात प्लांट मैं ले जा रही हूँ और साथ में मैं मैक्सिकन पिटूनिया के बहुत सारे प्लांट उखाड़ कर ले जा रही हूँ क्योंकि वो भी मेरे गार्डन में बहुत सारे हैं, वाइट और पिंक मैक्सिकन पिटूनिया के प्लांट को। तो इस तरह से लगभग दस ग्यारह प्लांट आज मैं वहाँ लगाऊंगी ले जाकर। तो चलिए मेरे साथ ओम् शांति सेंटर की सैर करते हैं। यहाँ पर देखिए हम आ गए हैं ओम् शांति सेंटर हमारे एरिया का।
काफ़ी बड़ा है और आप देख सकते हैं मैंने ये सारे प्लांट्स यहाँ ले आया। स्कूटी में आए हैं मेरी बेटी के साथ और ये देखिए पूरे गमले खाली रखे हुए हैं और ये क्यारी में लगे हुए प्लांट है। आप देख रहे हैं पर्पल कलर के जो फ्लावर वाला प्लांट, वो लहसुनिया बेल है। ये देखिए ये वाला, उसके ऊपर में अलमंडा वाइन है, वो भी अच्छे से फ्लावर्स दे रहा है। और इस तरफ़ भी काफ़ी सारे प्लांट्स क्यारी में लगे हुए हैं, गमले खाली हैं। ये देखिए बालसम वाइट कलर का बालसम है ये। और यहाँ देख रहे हैं ऊपर की ओर, देखिए नाग चंपा भी है और ऊपर की ओर जो वाइन देख रहे हैं वो फ्लेम वाइन है। तो चलिए अब रिपोर्टिंग करते हैं फटाफट। तो इतने सारे गमले खाली हैं, इसमें गोबर की खाद पहले से ही मिला हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, गोबर की खाद और सेंड वगैरह मिलाए हैं इसमें। मिट्टी थोड़ी सी टाइट है, अच्छे से उसको कूटे नहीं है, तो कोई नहीं, खाद तो मिला हुआ है और मिट्टी भी रेत भी मिला हुआ है। तो फटाफट इसकी रिपोर्टिंग कर लेते हैं, सारे प्लांट्स को लगा लेते हैं। मेरे साथ मैडम है एक, काफ़ी सेवा भावना वाली मैडम है, साहू मैडम, वो भी हेल्प कर रही हैं और ओम् शांति सेंटर से वो जुड़ी हुई हैं। ये देखिए यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट का पैकेट भी रखा हुआ है और ओम् शांति की दीदी भी हेल्प कर रही हैं प्लांट लगाने में। तो ये देखिए इक्सोरा और मैंने लगा दिए हैं गुड़हल को भी, एक्जोरा को भी और यूफोरबिया मिली की ड्रॉप वैरायटी, वाइट कलर के छोटे छोटे फ्लावर आते हैं उसमें, पिंकिश वाइट कलर के। और ये देखिए इसको भी मैंने लगा दिया एक्जोरा को। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अब हम लगाएँगे ये मैक्सिकन पिटूनिया, जिसको मैंने जड़ से उखाड़ कर लाया हुआ है। लगभग चार पांच प्लांट मैं मैक्सिकन पिटूनिया के भी लाई हूँ, वाइट और पिंक वाला है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो कल इसमें फ्लावर्स भी खिलेंगे यहाँ पर। ये देखिए प्लांट लगने के बाद पॉट भी काफ़ी अच्छे लगते हैं और अच्छा लगा मुझे यहाँ प्लांट शिफ्ट करके। और ये वर्मी कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट भी हम मिला देंगे एक एक दो दो मुट्ठी सारे पॉट में। ये मैडम जी काट रही हैं पैकेट को, खोल रही हैं, पूरा पैकेट था वो तीस किलो वाला।
और इसमें मैं दो दो तीन तीन मुट्ठी डाल देती हूँ फ्रेंड्स। तो काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करेंगे, बस पानी का ध्यान रखेंगे। यहाँ जो पानी देने देंगे वो लोग तो मैं उनको समझा दूँगी कि ओवर वाटरिंग ना करें, क्योंकि ओवर वाटरिंग से ही प्लांट जल्दी ख़राब होते हैं। और ये पेंटास का प्लांट पहले से लगा हुआ था, फ्लावर्स कंप्लीट हो गए थे तो मैंने उसकी भी सफाई कर दी। और यहाँ मैंने लगा दिया है हमारा रेक्स बिगोनिया को भी, और ये अडेनियम का एक प्लांट लेके आई थी, उसको भी मैं ये जो पॉट है ना गोल वाला बोनसाई पॉट एक था यहाँ, तो उसी में मैं लगा रही हूँ। तो अडेनियम का प्लांट गोल जो पॉट होता है, चौड़ा वाला मुँह, चौड़ा मुँह वाला पॉट में अच्छा लगता है अडेनियम। और ये कटिंग से रेडी हुआ है, बर्ड्स भी बने हुए हैं, एक दो फ्लावर भी खिले थे घर में, और यहाँ भी मैंने बता दिया है। और ये देखिए एग्लोनिमा चाइनीज़ एवरग्रीन। तो यही सारा आज आप लोग से शेयर करना था। मिलते हैं फिर, happy gardening, bye, thank you.